ये तीन चीज़ें घर के मंदर से तुरंध हटा देना और नहों हो सकते हैं बरबार दोस्तों हमारे घर के मंदर में हम जाने-अन जाने में कुछ ऐसी वस्तों रख लेते हैं जिनसे हमारा दुरभाग्य शुरू हो जाता है जो हमारे मुरत परिजन या जिन सादू को पूजा के लिए टूटे हुए चावलों का अस्तमाल कभी नहीं करना चाहिए जो हमारे गनेश जी से सम्पन दित है लेकिन इसको जानने से पहले गनेश जी को मानने वाले लोग कमेंट में ओम गनपते लिक्के चैनल को अभी सब्सक्राइब करें हम ऐसे लगबख सभी लोग इस पर बेलकुल भी ध्यान नहीं देते कि हमारे मंदर में गनेश जी की कितनी मूर्ती या तस्वीर है हमें कभी भी हमारे मंदर में विशम संग्या जैसे तीन पाथ साथ रहते गनेश जी न रखकर केवस दो ही मूर्ती रखनी जैए